Hello friends, welcome to Pan India Educator. जैसा कि आप लोगों को पता है कि पॉलिटी से रिलेटेड हमने एक सीरीज स्टार्ट की हुई है, जिसमें हमने लोकसभा से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो हमने करा दिए हैं। और आज ये वीडियो आपको राज्यसभा से रिलेटेड होने वाली है और अप्रॉक्स इसके पार्ट दो या तीन बनेंगे, हम राज्यसभा का टॉपिक भी ख़त्म कर देंगे। तो अगर आपको लोकसभा के बारे में पर जानना है, वीडियो देखनी है, तो हमारे प्लेलिस्ट में जाकर वहाँ लोकसभा एक प्लेलिस्ट बनी होगी, वहाँ आप जाके वीडियो देख सकते हैं। आपने अभी तक हमारा Teligram Channel ज्वाइन नहीं किया है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, वहाँ आप जाकर टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ आपको डेली पीडीएफ मिलती रहेंगी करंट अफेयर, हिस्ट्री, पॉलिटी से रिलेटेड। तो स्टार्ट करते हैं आज की राज्यसभा के related question quiz. Question number one, Rajya Sabha किस अनुच्छेद के संबंधित है? जो अपना राज्यसभा राज्यसभा है किस अनुच्छेद के संबंधित है, किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो आपके सामने ऑप्शन है, इनमें से आपको आंसर करेक्ट करना है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, अनुच्छेद अस्सी। देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो, राज्यसभा कौन सा सदन है? आपके सामने चार ऑप्शन है, तो आपको बताना होगा कि राज्यसभा कौन सा सदन है। तो आप ध्यान रखिए कि राज्यसभा एक उच्च सदन है और लोकसभा है वो निम्न सदन है। ये पूछ लेता है कभी कभी एग्जाम। देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, राज्यसभा का गठन कब हुआ? तो ये आपको बताना होगा कि राज्यसभा का गठन कब हुआ था। तो इसका आंसर ऑप्शन सी, तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को राज्यसभा का गठन हुआ था। क्वेश्चन नंबर फोर, कौन से सभा की विघटन कभी नहीं हो सकता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, राज्यसभा। देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, राज्यसभा में राष्ट्रपति कितने सदस्य को मनोनीत कर सकता है? जो राष्ट्रपति होता है वो राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है? इसका राइट आंसर ऑप्शन डी, बारह सदस्य। देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स, राज्यसभा सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? राज्यसभा पद के लिए कितनी मिनिमम होनी चाहिए? इसका राइट आंसर ऑप्शन डी। देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, राज्यसभा सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष तक होता है? कितने वर्षों तक होता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी, सिक्स वर्ष, यानी छः वर्ष के लिए होता है राज्यसभा का। और लोकसभा का होता है पाँच पाँच साल के लिए होता है, ध्यान रखिए। देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट, राज्यसभा का सभापति कौन होता है? जो राज्यसभा का होता है सभापति कौन होता है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी, भारत का उपराष्ट्रपति। देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, राज्यसभा के पहले सभापति कौन थे?
जो राज्यसभा सबसे पहले इसके सभापति कौन बने हुए थे? Option D doctor Sarvepalli Radhakrishnan. बढ़ते हैं इस क्विज का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन। राज्यसभा के पहले उपसभापति उपाध्यक्ष कौन थे? तो इसका right answer option D S V Krishnamurthy Rao. तो ऑलमोस्ट हमने इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे हमने इस वीडियो में कवर किए, और भी क्वेश्चन बचे हुए हैं हम अगली वीडियो में कवर करेंगे। तो जो भी भाई बहन इस वीडियो में इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस वीडियो को करें लाइक एंड चैनल को करें सब्सक्राइब, साथ ही करें बेल आइकन को ऑन ताकि आपको हर अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। Thank you.